उत्तरप्रदेश विधान सबाचुनाव 2022 जाने 10 फरवरी को होने वाले मद्दान की डिटेल्स यूपी विधान सबाचुनाव में आज यानि गुरुवार को महा संगराम की शुरुवार्थ हो चुकी है क्या-क्या नया देखने को मिलेगा इस पार चाने इस खास रिपोर्ट में चुनावी रूप से महतपूर्ण उत्तरप्रदेश की सत्ता पाने के लिए भारती जनता पार्टी समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच सियासी जंग शुरू हो चुकी है क्योंकि उत्तरप्रदेश विधान सबाचिनाव 2022 में पहले चरण का मद्दान आज यानिदस परवरी को शुरू हो चुका है इसके पहले चरण का प्रचार मंगलवार 8 परवरी शाम 6 बजे तक खतम हो गया था जहां राहुल गांदियों और प्रेंका वाडरा के नित्यत में कॉंग्रेस निमद्दाताओं को लुभाने के लिए कई रैलिया और घर घर बैठक की वहीं बीजेपियों और समादवादी पार्टी अपने चुनाव प्रचार में और भी अक्रामक हो गए भारत निर्वाचन आयोग के अनुसार, पुरोना वाइरस महमारी के मद्दे नजर, रोडशो और शारिरिक रैलियों पर प्रतिबंद के कारण विधानसवा छेत्रों में केबल डोर-टू-डोर प्रचार की ही अनुमती होगी चुनाव आयोग के दिशा निर्देश के तहर प्रतेट चरण के मद्दान से 40 घंटे पहले प्रचार समाप्त करना होगा, मालूब हो कि यूपी में साथ चरणों में 10 स्वरवरी से 7 मार्च तक मद्दान होगे, इसमें पहले चरण में 11 जीलों की 58 विधानसवा सीटों पर आज मद्दान हो रहा है, वहीं उत्तरप्रदे गाजियबाद, बुलन शेर, आगरा और मतुरा सहीद 11 जीलों में आज मद्दान होने वाले हैं, वश्चिमी उत्तरप्रदेश में विधानसवाच चुनाव के पहले चरण के लिए मंगलवार शाम को एक व्यस्त दिन के बाद मद्दान समाप्त हो गया, इसके दोरान सत्ता रूड भाच्पा और मुख्या विपक्षी समाजवादी पार्टी ने अपने गोशना पत्मन जारी, सभी पार्टियों ने रैली में अपना-पना उद्देश्य मद्दाताओं के सामने रखा, इसमें केंद्रे गह मंत्रिय मिश्चा ने 2017 से पहले कहलान से हिंदू के पलाय को किसानों के मुद्दे पर केंद्ध करते हुए चुनावी वादों को लेकर यूपी के मुख्य मंत्री योगी अधितनात पर हमला किया, तो वहीं दूसरी और देर से चुनाव पचार शुरू करने वाली बस्त्वा प्रमुक मायावती ने लोगों को अपनी सरकार के कानु लोट के बीच बताया जा रहा है, लेकिन पहले चरण में कुछ सीटों पर बस्तवा का भी प्रभाव रही, अब देखना हो दिल्चस्प होगा, आखिर सरकार किसकी बनती है, तब तक के लिए देखते रहिए, देशित निव्स, धन्यवाद।